दुनिया में अंतरिक्ष देश की होड़ लग रही है। अंतरिक्ष में लोग अपना बेस बनाता, बनाना चाहते हैं, स्पेस स्टेशन बनाना चाहते हैं। इसी रेस में, अंतरिक्ष रेस में कूद पड़ा है ब्रिटेन। पचास साल पहले किया था रॉकेट लॉन्च, अब हर महीने मिशन लॉन्च करने की प्लानिंग बता डाली। यूके इन स्पेस रेस, ये है आज का आर्टिकल। यूके ने एक बार फिर रॉकेट लॉन्च का फैसला कर लिया है। ब्रिटेन की स्काईरोरा कंपनी ने अपने रॉकेट के पहले स्टेज का निर्माण शुरू कर दिया है। ये रॉकेट स्काईरोरा एक्स एल है, जिसकी ऊंचाई लगभग 22 मीटर है। कंपनी इससे छोटे सैटेलाइट को लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही है। आपको बता दें, भारत चंद्रयान मिशन लॉन्च करके चाँद पर पहुँच गया है और दुनिया का चौथा देश बना है सात पोल पर लैंडर को लैंड करने वाला। पूरी दुनिया इसके लिए अंतरिक्ष में भारत की कामयाब को देख रही है। इस बीच यूके ने फैसला लिया है कि वह एक बार फिर अपना स्पेस प्रोग्राम स्टार्ट करेगा। ब्रिटेन एक बार फिर रॉकेट लॉन्च बिजनेस में उतरने की तैयारी कर रहा है। कई प्राइवेट कंपनियाँ इस बार ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड की जगह ब्रिटेन के रॉकेट दागने का लक्ष्य बना रही हैं। इनमें यूके की स्काईरोरा शामिल है, जिसने अगले साल तक एक संभावित पॉसिबल लॉन्च करने के लिए अपने रॉकेट का निर्माण भी शुरू कर दिया है। द गार्जियन की रिपोर्ट के मुताबिक स्काईरोरा में प्रोजेक्ट टीम के प्रमुख युआन क्लार्क ने कहा कि 1971 में ब्लैक एरो रॉकेट की लॉन्चिंग ब्रिटेन की ओर से किसी सैटेलाइट को कक्षा में स्थापित करने का एकमात्र सफल लॉन्च था। इसलिए हम एक टुकड़ा वापस लाई जो पृथ्वी पर गिरने से पहले दूसरे स्टेज से जुड़ता था। आपको बताएँ कि दरअसल रॉकेट का यह मलबा ऑस्ट्रेलिया के पास गिरा था। कई वर्षों बाद जब यह मिला तो ऑस्ट्रेलिया में ही रहा, लेकिन अब ब्लैक एरो लॉन्चिंग के बाद 50 साल बाद इसे वापस लाया है और अपने मैन्युफैक्चरिंग हॉल में रखा गया है शोकेस में। सिर्फ 22 मीटर होगी ऊंचाई। क्लार्क का कहना है कि इसके जरिए यह दिखता है कि ब्रिटेन 50 साल बाद से बिजनेस में आ चुका है। यूके में लॉन्च की गई योजना वाली रॉकेट कंपनियों में ऑर्वेक्स प्राइम शामिल है, जिसके लॉन्चर उत्तरी स्कॉटलैंड के सदरलैंड स्पेस पोर्ट से उड़ान भरने वाले हैं। उनका कहना है कि शुरुआती स्पेसक्राफ्ट कारों के बराबर होते थे, ऐसे में उन्हें बड़े लॉन्चरों की ज़रूरत होती थी।
आज ज़्यादातर सैटेलाइट एक जूता के डब्बे के बराबर हो गए हैं, जिन्हें स्काई रोरा एक्सएल जैसे मामूली लॉन्च की ज़रूरत होती है। इसकी ऊंचाई सिर्फ 22 मीटर है। क्या होगी खासियत? तीन चरणों वाला Skyrora XL three D printed engine से चलेगा। कंपनी की योजना है कि ब्रिटिश द्वीपों के सबसे उत्तरी जगह से हर साल 12 रॉकेट लॉन्च हों। क्लार्क ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि पर्यावरण निगरानी के साथ साथ कम्युनिकेशन सैटेलाइट भी उनके बिजनेस के मूल में होंगे। प्रत्येक रॉकेट को बनाने में 26 लाख रुपए से 32 लाख रुपए लगेंगे और यह 300 किलोग्राम का पे पेलोड ले जा सकेंगे। 1000 किलोमीटर की ऊंचाई तक सैटेलाइट पहुंचाने में ये पचास हज़ार लीटर ईंधन जलाएँगे। जय हिंद, जय भारत।